हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सागर और आप देख रहे हैं Exams Hub चैनल। दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल पर देख लिया होगा कि आज की जो Vacancy है ये एक स्टेट University से है, Non Teaching Vacancies हैं और स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे कि कौन कौन सी Non Teaching Vacancies है। Personal assistant, clerk, stenotypist, lab attendant और प्योन, ये वैकेंसीज़ आपके लिए यहाँ पे अवेलेबल हैं। और आपको मैं बता दूँ ये वैकेंसीज़ कहाँ से हैं। वैकेंसीज़ जो हैं ये हैं चौधरी बंसीलाल University जो कि भिवानी हरियाणा में है, यहाँ से ये वैकेंसीज़ आई हुई हैं। डिटेल में दोस्तों आपको बताएंगे कैसे आपको अप्लाई करना है, क्या लास्ट डेट है, क्या प्रोसेस है और सभी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में एंड तक मिलने वाली। तो वीडियो में एंड तक बने रहें दोस्तों, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और चलिए बिना देर किए हुए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि नोटिफिकेशन आपको कहां से मिलेगा। जब आप इस वेबसाइट पर विजिट करेंगे और नीचे स्क्रॉल करके जाएंगे तो यहां पर आपको डाउनलोड सेंटर पर क्लिक करना होगा। ओके, डाउनलोड सेंटर पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने एक नोटिफिकेशन का पूरा जो है ये पेज ओपन हो जाएगा इनका। यहाँ पर आप देख पाएंगे कि अप्रैल 10, यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है apply online for non teaching post और इसके सामने जब आप व्यू और डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जब व्यू डाउनलोड पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने अप्लाई करने का ऑप्शन खुल जाएगा। नोटिफिकेशन मैं आपको दिखा देता हूँ। नोटिफिकेशन आपको हमारे Telegram Channel पर मिल जाएगा, वहाँ से जा करके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। ओके, ये आप नोटिफिकेशन देख रहे हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ओपनिंग डेट जो है वो है 10 अप्रैल और क्लोजिंग जो डेट है वो है 30 अप्रैल शाम 5 बजे तक। तो जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं जल्दी से जल्दी अप्लाई करें, ज़्यादा टाइम नहीं दिया गया है। और यहाँ पर आपको कोई भी हार्ड कॉपी में कुछ भी नहीं सेंड करना है, ये इन्होंने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है, सिर्फ आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना है। पर्सनल असिस्टेंट में आप देख सकते हैं यहाँ पर एक पोस्ट है। ओके, पे लेवल 6 रहने वाला है आपका यहाँ पर। और आप देख सकते हैं कि P W B D O H category की ये Vacancy है जिसमें कि आप अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह से क्लर्क में आप अप्लाई कर सकते हैं जिसमें कि आपकी P W B D O H में 1 Vacancy है, जनरल में 2, ई डब्ल्यू एस में 1, एस सी में 1 और बी सी ए में 1, बी सी बी में 1, ई एस एम जनरल में 1 और ई एस एम एस सी में 1, ई एस एम बी एस ए में 1 Vacancy अवेलेबल है। लेवल 2 की ये पोस्ट रहने वाली है। स्टेनोटाइपिस्ट के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं सिर्फ एक Vacancy है जो कि P W B D O H category के लिए रखी गई है। लेवल 2 की ये जॉब है। इसके बाद है लैब अटेंडेंट। लैब अटेंडेंट के लिए यहाँ पर जनरल और बी सी ए 1 कैटेगरी में एक Vacancy है और P W B D O H category में एक Vacancy है। लेवल 2 की जॉब है। पियोन में टोटल 8 वैकेंसीज हैं और यहाँ पर level D L in the pay matrix of 16,900 से लेकर के 53,500 ये आपका पे लेवल रहने वाला है। तो वैकेंसीज काफ़ी अच्छी हैं, जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं अप्लाई ज़रूर करें यहाँ पर। और एज लिमिट आप यहाँ पे देख सकते हैं कि minimum age limit for all post is 18 years, upper age limit is 50 years, यानी कि 18 साल से लेकर के 50 साल तक के लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं।
फीस आप यहाँ पे देख सकते हैं कि मेल इररेस्पेक्टिव ऑफ स्टेट और female non resident of Haryana state उनके लिए पाँच सौ रुपये है। उसके बाद S C, B C A, B C B candidate of Haryana state के लिए सिर्फ यहाँ पर एक सौ पच्चीस रुपये है और फीमेल्स के लिए सिक्सटी थ्री रुपीज़ है। और P W B D category के लिए कोई भी फीस यहाँ पे नहीं रखी गई है। क्वालिफिकेशन आप यहाँ पे नीचे देख सकते हैं, पेज नंबर थ्री से आपको क्वालिफिकेशंस मिल जाएंगी कि क्या क्या क्वालिफिकेशन आपके पास होनी चाहिए। Valid email ID, photograph, signature, thumb impression, ये सभी चीज़ें यूज़ में आपको लानी पड़ेंगी। फोटोग्राफ आप देख सकते हैं बीस से पच्चीस के बी के बीच में, सिग्नेचर बीस से तीस के बी के बीच में, थंब इंप्रेशन दस से बीस के बी के बीच में आपका होना चाहिए। सर्टिफिकेट आपके पचास से सौ के बी के बीच में होने चाहिए, जिनको कि आप जो है आपको बनाना होगा अपने अकॉर्डिंग। अब वो मैं कई वीडियोज़ में आपको बता चुका हूँ ऑलरेडी, मेरे चैनल पर इससे रिलेटेड एक वीडियो भी है जिसको कि आप जा कर के देख सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे बाकी सारी इन्फॉर्मेशन दी हुई है और इसको आप पढ़ सकते हैं क्वालिफिकेशन वगैरह, और नीचे सब चीज़ें बताई गई हैं। Selection criteria for personal assistant, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका टेस्ट भी लिया जाएगा, general aptitude test, screening test जिसके अस्सी मार्क्स होंगे, अकेडमिक क्वालिफिकेशन के पंद्रह मार्क्स होंगे, socio economic criteria and experience के फाइव मार्क्स होंगे। ठीक है, तो इसी तरह से नीचे सभी के लिए यहाँ पर डिटेल्स दी गई हैं, अकेडमिक क्वालिफिकेशन वगैरह हर चीज़ के लिए आपको क्या क्या मार्क्स दिए जाएंगे सब कुछ इन्होंने यहाँ पे नीचे मेंशन कर दिया गया है। क्लर्क के लिए कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट होगा जिसके लिए थर्टी मार्क्स होंगे, जनरल एप्टीट्यूड टेस्ट होगा फिफ्टी मार्क्स का, ये सब चीज़ें यहाँ पे नीचे मेंशन की हुई हैं। अब चलते हैं यहाँ पर आपको अप्लाई कैसे करना है। तो अप्लाई करने के लिए सिंपल आपको क्रिएट योर अकाउंट पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपको name, phone number, email ID और पासवर्ड डाल करके जो है अकाउंट को क्रिएट करना होगा। सबमिट करेंगे, जैसे ही सबमिट करेंगे आपके पास ईमेल पर एक ओटीपी आएगा, ओटीपी को डाल करके आप वेरीफाई कर देंगे। उसके बाद आप करेंगे लॉगिन। लॉगिन जैसे ही आप करेंगे आपके सामने देखिए कुछ इस तरह का ये पोर्टल आता है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए इंस्ट्रक्शन में सभी चीज़ें वो बताई गई हैं जो कि मैंने आपको बताया, कितने केबी में क्या अपलोड करना है, क्या क्या चीज़ों की ज़रूरत है, सब कुछ यहाँ पे सबसे पहले ही मेंशन कर दिया गया। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। कोई अगर आपको दिक्कत आती है तो देखिए इन्फॉर्मेशन वाले पहले पॉइंट में आप एक ईमेल आईडी दी हुई है, यहाँ पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद आपको यहाँ पे पर्सनल डिटेल में आना है। सबसे पहले पर्सनल डिटेल आप यहाँ पे फिल करेंगे। Are you domicile of Haryana, अगर आप हरियाणा के रहने वाले हैं तो येस करें, वरना नो करें। उसके बाद आप बाकी जो है अपने स्टेट का नाम, देखिए अदर स्टेट नेम पूछ रहा है, name, gender, date of birth, father name, मतलब जो भी जनरल इन्फॉर्मेशन है, पर्सनल इन्फॉर्मेशन जिसको कहते हैं, वो सब आपको फिल करनी है, वो आप आसानी से भर सकते हैं। इसके बाद आपको अप्लाई पोस्ट का ऑप्शन मिलेगा जो कि अभी नहीं ओपन हो रहा है, क्योंकि जब तक हम पर्सनल डिटेल नहीं भरेंगे और सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक नहीं करेंगे तब तक वो पेज नहीं ओपन होगा। तो अप्लाई पोस्ट का ऑप्शन आएगा, उसके बाद एजुकेशनल क्वालिफिकेशन फिल करेंगे, वर्क एक्सपीरियंस फिल करेंगे, फोटो, सिग्नेचर, डॉक्यूमेंट जो है वो सब अपलोड करेंगे। फिर डिक्लेरेशन का ऑप्शन आएगा, उसके बाद बैंक डिटेल का ऑप्शन आपके सामने आएगा। तो बैंक डिटेल में bank name, account number, IFSC code, account holder name, ये सारी चीज़ें फिल करनी है। और पासवर्ड अगर आप चेंज करना चाहते हैं तो पासवर्ड यहाँ से चेंज कर सकते हैं। ठीक है, और लास्ट में आपको लॉग आउट का ऑप्शन मिल जाएगा। ठीक है, तो ये इन्फॉर्मेशन थी जो कि मुझे आपको देनी थी। बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, ज़रूर से अप्लाई करें। Non Teaching Vacancies हैं एक स्टेट University से, और कोई भी अप्लाई कर सकता है किसी भी स्टेट से, ये बहुत अच्छी बात है।
तो जो भी लोग इंटरेस्टेड हैं दोस्तों अप्लाई ज़रूर करें, बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है यहाँ पर, अप्लाई करना बिल्कुल भी मिस ना करें यहाँ पर। और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर से शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें दोस्तों, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। और मिलते हैं किसी अगले वीडियो में अगली Vacancy या फिर PhD Admissions के साथ में। तब तक के लिए टेक केयर एंड जय हिंद।